रतलाम जिले में डेंगू बुखार के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। शासन प्रशासन के कीटनाशक छिड़काव और जागरूकता अभियान से नियंत्रण के सारे दावे फेल होते नजर आ रहे हैं। हालात ये हैं कि जिला अस्पताल, बाल चिकित्सालय सहित निजी अस्पतालों में बेड के लिए मशक्कत शुरू हो गई है। मरीजों को जमीन पर लेटाकर भी उपचार देना पड़ रहा है। जिला अस्पताल लैब से इकहत्तर एलाइजा जांच रिपोर्ट में 11 नए मरीजों में डेंगू की पुष्टि की गई है। वहीं मेडिकल कॉलेज के डेंगू वार्ड में एंटीजन पॉजिटिव एक मरीज भर्ती हैं। मेडिकल कॉलेज में अब सीधे मरीज पहुंच रहे हैं और जिला अस्पताल से भी रेफर किए जा रहे हैं। जिले में अब तक एलाइजा जांच से 377 डेंगू के मरीजों की पुष्टि हो चुकी है। किट जांच का आंकड़ा भी तेजी से बढ़ते हुए 700 के आसपास पहुंच गया है। इनमें जिला अस्पताल, मेडिकल कॉलेज और निजी अस्पतालों में उपचार लेने वाले शामिल हैं। बीमारों के प्लेटलेट्स तेजी से कम हो रहे हैं। सामाजिक संस्था मानव सेवा समिति के ब्लड बैंक से प्लेटलेट्स के लिए लंबी कतारें लग रही हैं। मानव सेवा समिति तो बिना किसी शुल्क के प्लेटलेट्स उपलब्ध करा रही है, लेकिन कई निजी अस्पताल प्लेटलेट्स चढ़ाने का शुल्क आठ सौ रुपए तक ले रहे हैं। शहर में डेंगू का सर्वे मंगलवार को भी चलता रहा और फंगिंग भी की गई। नामली और रावटी में भी दूसरे दिन सर्वे चलता रहा। यहाँ मौसमी बुखार के मरीज मिले और अधिकांश घरों में लार्वा मिल रहा है, जिसे नष्ट कराने के साथ लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है। गांव में उपचार भी दिया जा रहा है। इसके अलावा मलेरिया अधिकारी डॉक्टर प्रमोद प्रजापति ने बताया कि पॉजिटिविटी कम हुई है, लेकिन मरीज तो अभी भी निकल रहे हैं। मौसम अभी ऐसा है कि डेंगू का लार्वा पनप रहा है और मच्छर पैदा हो रहे हैं। आपको बता दें कि 11 से 14 वर्ष के तीन बच्चों की डेंगू से मौत भी हो चुकी है। TIME8 MADHYAPRADESH के लिए रतलाम से बैरागी वैष्णव की रिपोर्ट।